नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को Techie Raj YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी ओप्पो फ़ोन में यदि आपका नेटवर्क काम नहीं कर रहा है, नेटवर्क शो नहीं कर रहा है, या फिर नेटवर्क से रिलेटेड आपका जितना भी प्रॉब्लम है उसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना, इस वीडियो को एक लाइक भी कर देना। और दोस्तों साथ ही साथ यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा, आप चाहो तो चेक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहले तो हम चलते हैं अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे। अभी यहाँ पे कुछ बातें कर लेते हैं, रीज़न क्या क्या होता है नेटवर्क शो नहीं होने का, ठीक है। सबसे पहले तो आपको क्या करना है दोस्तों, आप अपना मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करके देखिएगा, स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए। कभी-कभी ये करने के बाद भी अपना नेटवर्क जो है वो शो होना शुरू हो जाता है, काम करना शुरू हो जाता है। ये नहीं होने की, ये नहीं होता है तब आपको क्या करना है, अपना आ, सिम जो है दोस्तों, सिम का स्लॉट जो है वो आप निकाल लीजिएगा, निकाल के मोबाइल स्विच ऑफ करके फिर से भर के स्विच ऑन करके एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। ये आपका जो है बेसिक चीज़ें आपको करना है, ठीक है। यदि ये सारा करके भी नहीं होता है तब आपको क्या करना है, आपको दोस्तों देखिए यहाँ पे dual SIM and cellular network पे यदि हम जाते हैं तब यहाँ पे जो है आपका मोबाइल डाटा वगैरह, चैनल डाटा वगैरह, यदि सिम के ऊपर आप क्लिक करते हो तब यहाँ पे क्या होता है कि हमें जो है यहाँ पे सिम एनेबल का ऑप्शन मिल जाता है। यदि हम करियर पे चलते हैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट है, आपको ध्यान रखना है कि ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में हमें बैक आना है और बैक आने के बाद में दोस्तों यदि हमारा नेटवर्क फिर भी काम नहीं कर रहा है तब हमें फाइनल ऑप्शन क्या करना है, हमें क्या करना है, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पे जाना है या फिर मोर सेटिंग्स पे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे हमें जाना है बैकअप एंड रीसेट पे, और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे हमें रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग पे जाना है। और यहाँ पे दोस्तों हमें क्या करना है, रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली पे क्लिक करके अपना पासवर्ड भर दे के यहाँ पे हमें अपना मोबाइल का जितना भी सिस्टम का सेटिंग है उससे सारे हमें रीसेट कर देना होगा, ठीक है। इससे क्या होगा कि दोस्तों सिर्फ आपका नेटवर्क ही नहीं, यदि आपका वाईफाई में प्रॉब्लम है, इंटरनेट में प्रॉब्लम है या फिर कैमरा में प्रॉब्लम है, मोबाइल का जितना भी इनबिल्ट ऐप्स है उसमें प्रॉब्लम है तो सारा प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये था प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। यदि फिर भी काम नहीं कर रहा है दोस्तों तब क्या होता है कि आपके मोबाइल का हार्डवेयर मदरबोर्ड में प्रॉब्लम होने की वजह से हो सकता है, ठीक है। ये सारा कुछ नहीं कर, करने की वजह से भी काम नहीं कर रहा है तब तो आपको सर्विस सेंटर जाके हार्डवेयर टेक्नीशियन को विजिट करना ही होगा। तो दोस्तों ये था सॉल्यूशन। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.